हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज जो मैं पायदान बनाऊंगी उसे मैं सब्ज़ी की बोरी और पुराने जो ये कपड़े होते हैं, साड़ी या दुपट्टा वगैरह, उसी से बनाऊंगी, जो कि बनाना बहुत ही आसान है। इस दुपट्टे की मैं चार इंच की पट्टियाँ काटूँगी और सारी पट्टियाँ ही चार इंच की होंगी ताकि वो बराबर रहें और आसानी से बने पायदान। अब मैंने इन्हें काट लिया है और फिर ले ली है एक सब्जी की बोरी, ये इस तरीके से, और इसको मैं क्रोशिया की मदद से बनाऊंगी, जो कि बहुत ही आसान है बनाना। अगर चाहें तो इस बोरी का पायदान हमको जितना बड़ा बनाना है उतना काट कर और फिर चारों तरफ से इसकी सिलाई लगा दी, या कपड़े से ही इसका पहले बॉर्डर बना दिया, उसके बाद भी बना सकते हैं। और या जब पूरा ये बन जाए क्रोशिया से तो उसके बाद भी हम इसके किनारे को सिल सकते हैं। तो दोनों तरीके से जो भी आसान लगे उस तरीके से बना सकते हैं। तो इस तरीके से सारे जो भी हमारे पास साड़ियाँ हों या पुराने दुपट्टे हों, कुछ भी हो, पुराने कपड़े से भी हम पायदान बना सकते हैं। तो ये सारी जो मेरे पे दुपट्टे थे उसको मैंने काट लिया है और काट के उसको रख दिया है। उसके बाद ये जो मेरे पास सब्जी वाली जो बोरी है उस पर मैं पायदान बना रही हूँ क्रोशिया की मदद से। तो इसे बनाना जो है काफ़ी आसान है, क्योंकि इसमें कोई जोड़ना नहीं है, कुछ नहीं है, तो सीधा इसे बनाना है, वो भी क्रोशिया से। और जो ये सब्ज़ी वाली बोरी होती है तो इसमें तो छेद होते ही हैं, तो आसानी से इसमें ये जो कपड़े हैं ये आसानी से इससे बन जाता है और जिस तरीके से हम ऊन से कुछ भी चीज़ें बनाते हैं तो वैसे ही इस पर भी हमें अपना क्रोशिया चलाना है और ये बनता जाएगा। तो बाद में हमें सिलाई की भी कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि ये ऐसे ही बनता चला जाएगा पूरे सब्जी के बोरे में। और जिस तरीके से हम और पायदान बनाते हैं, पहले उसमें हम चुटिया टाइप का जो बनाते हैं और फिर सिलते हैं उसे, तो इसमें हमें सिलना नहीं पड़ेगा, सीधे हम इसमें बनाते चले जाएंगे। तो पहले भी मैंने चुटिया वाले जो पायदान हैं वो पहले से बना रखे हैं, उन्हें भी आप देख सकते हैं कि कैसे बनाए हैं। थोड़ा उसमें सिलने की परेशानी होती है, लेकिन इसमें जो है सिलना नहीं है इसे, और सीधे इसी तरीके से पूरी बोरी में इसी तरीके से बना लेंगे। और चुन्नियों की जो भी जितनी भी पट्टियाँ हमें बनानी है उतनी चौड़ी हम बना लेंगे, अलग कलर लगा लेंगे। और कोई साड़ी है पुरानी तो उससे भी बना सकते हैं, एक ही कलर का भी बना सकते हैं और दो कलर का भी, या रंग बिरंगा जैसा भी बनाना है वैसे ही हम बना सकते हैं। ये हमारी एक लाइन पूरी हो गई है। अब इसको हम इसी तरीके से ये काट के और इसको ऐसे खींच लेंगे तो ये कभी खुलेगा भी नहीं है। और इसी तरीके से फिर दोबारा से हमें उसी तरीके से शुरू करना है इसे। और किनारे जो ये दिख रहे हैं इसको हम बाद में पलट कर सिल देंगे। चाहे तो इसमें हम कपड़ा भी लगा सकते हैं किनारे से, और चाहे ऐसे ही सिल दें इसे। तो ऐसे ही इसे बनाते चले जाएंगे पूरे बोरी में। जितना बड़ा भी हमें बनाना है उतना बड़ा हम बना सकते हैं। ये आधा बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पे ये जो है हाथ में नहीं आ रहा है तो इसमें मैं थोड़ा पिन लगा दूँगी, पिन से मोड़ दूँगी इसे। ताकि हाथ में पकड़ने से जो है सरल हो जाए ये। और ये मैंने इसमें दूसरा कलर लगाया, फिर उसके बाद जो है ये तीसरा कलर लगा दिया। चुन्नियाँ खुद ही कलरफुल हैं इसलिए इतना पता नहीं चल रहा है, लेकिन ये तीन चुन्नियाँ हैं जो लगाई हैं मैंने इसमें।
ये देखिए कितना आसान है इसे बनाना। आसानी से बन जाता है ये। घर में काफ़ी सारे पुराने कपड़े पड़े होते हैं तो उनका क्या करें हम? तो इस तरीके से पायदान या कुछ और भी चीज़ें हम बना सकते हैं उनसे, क्योंकि ये फटने वाले कपड़े तो होते नहीं हैं, जो कि ये फट जाएँ। तो इसलिए जो है मैंने पायदान बनाया है इसका। इस पायदान को बनाना बहुत ही आसान है और एक ही दिन में ये पायदान जो है बनकर तैयार हो गया। ये देखिए, ज़्यादा समय भी नहीं लगा इसे बनाने में और बहुत आसानी से बन गया। इसी तरीके से काफ़ी सारे मैंने पायदान बनाए हैं पहले भी। जो भी पुराने कपड़े होते हैं उनसे मैं पायदान बना देती हूँ या बैग बना देती हूँ उनसे तो हमारे कपड़े काम में आ जाते हैं। अब मेरा पायदान बनकर तैयार हो गया है और बहुत आसानी से बनाया है इसे तो आप भी बना सकते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।